दोस्तों, एक मई 2024 को जब Federal Reserve की मीटिंग खत्म हुई और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई, तब Federal Reserve के चेयरमैन पॉवेल को ये पूछा गया कि क्या वो अगली मीटिंग्स के अंदर Interest Rate को बढ़ा सकते हैं क्या? तो उन्होंने ये क्लियरली कहा कि वो आने वाले मीटिंग्स के अंदर Interest Rate को नहीं बढ़ाएंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि पॉसिबल है कि बचे हुए महीनों के अंदर Interest Rate कट किया जा सकता है। दोस्तों, ये न्यूज 2 मई 2024 की है और आप वीडियो के अंदर इसे क्लियरली देख सकते हो। जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, मई 2023 के बाद से जो इन्फ्लेशन नीचे आया था वहां से इन्फ्लेशन ऊपर ही जा रहा है, यानी कि मई 2023 के बाद से इन्फ्लेशन के अंदर गिरावट नहीं आ रही है। और आप क्लियरली देख सकते हो इन्फ्लेशन धीरे-धीरे ऊपर ही जा रहा है। उसी समय पर हमने देखा कि 26 अप्रैल 2024 को जो डेटा आया उसने हमें बताया पीसीई प्राइस इंडेक्स ऊपर जा रहा है, यानी कि पीसीई प्राइस इंडेक्स हमें बता रहा है कि इन्फ्लेशन ऊपर आ सकता है। उसी तरह से आईएसएम नॉन मैन्युफैक्चरिंग प्राइसेस का जो डेटा आया उसने भी हमें यही बताया कि आईएसएम नॉन मैन्युफैक्चरिंग प्राइसेस के अंदर बढ़ोतरी हुई है, जो ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। उसी तरह से यूएस कोर पीसीई प्राइसेस का डेटा भी बढ़ के आया था, जो हमें इन्फ्लेशन बढ़ने का संकेत दे रहा था। अमेरिका के अंदर यूएस एम्प्लॉयमेंट कॉस्ट इंडेक्स भी बढ़ के आया था, जो क्लियर बता रहा था कि एम्प्लॉयमेंट कॉस्ट बढ़ रही है, यानी कि इन्फ्लेशन ऊपर आ रहा है। उसी तरह से हमने आपको लेबर कॉस्ट का डेटा भी दिखाया था, जो क्लियर इंडिकेट कर रहा था कि लेबर कॉस्ट के अंदर एक बहुत ही बड़ी बढ़ोतरी हुई है, जो एक क्लियर इंडिकेट कर रही है कि अमेरिका के अंदर इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। दोस्तों, अगर इन्फ्लेशन बढ़ने के संकेत आ रहे हैं, उसके बावजूद भी अगर Federal Reserve के चेयरमैन पॉवेल प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बोल रहे हैं कि हमारा अगला मूव अगली मीटिंग्स के अंदर Interest Rate बढ़ाना नहीं होगा, तो ये क्या संकेत दे रहा है? अगर उन्हें सामने से दिख रहा है कि इन्फ्लेशन ऊपर आ रहा है, उसके बावजूद भी अगर वो बोल रहे हैं कि ये साल बचे हुए महीनों में Interest Rate कट आ सकता है, तो ये क्या बता रहा है? दोस्तों, ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि Federal Reserve के चेयरमैन पॉवेल के ऊपर Interest Rate कट का बहुत ही बड़ा प्रेशर है। और दोस्तों, इसका महत्वपूर्ण रीजन ये है कि अमेरिकन गवर्नमेंट का डेप्ट बहुत ऊपर आ चुका है।
हमने आपको हमारे प्रीवियस वीडियोस के अंदर ये लगातार दिखाया था कि अमेरिकन गवर्नमेंट उनके डेप्ट के ऊपर एक ट्रिलियन डॉलर का इंटरेस्ट का सिर्फ पेमेंट कर रही है। जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, Interest Rate अभी 5.50% पे है और इंटरेस्ट का पेमेंट अभी एक ट्रिलियन डॉलर का है। आप वीडियो के अंदर जो डेटा देख रहे हो ये बैंक ऑफ अमेरिका का डेटा है और उन्होंने ये क्लियरली कहा है कि अगर Federal Reserve अप्रैल 2025 तक यानी कि एक साल तक Interest Rate को 5.50% पे ही रखती है तो अमेरिकन गवर्नमेंट का डेप्ट का इंटरेस्ट का पेमेंट एक ट्रिलियन से 1.7 ट्रिलियन डॉलर तक ऊपर जाएगा। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हो कितनी बड़ी बढ़ोतरी इंटरेस्ट पेमेंट के अंदर हो सकती है अगर Interest Rate कट नहीं होते हैं। उन्होंने उनकी प्रोजेक्शन के अंदर ये बताया है कि अगर Federal Reserve 150 बेसिस पॉइंट से Interest Rate को काटता है, यानी कि अभी जो Interest Rate 5.50% पे है वो अगर अप्रैल 2025 तक 4% पे आ जाते हैं तो ये इंटरेस्ट का पेमेंट एक ट्रिलियन डॉलर से 1.2 ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा। यानी कि दोस्तों अगर अमेरिकन गवर्नमेंट को इंटरेस्ट का पेमेंट कम करना है तो Interest Rate को नीचे आना ही होगा और अगर Interest Rate नीचे नहीं आएंगे तो अमेरिकन गवर्नमेंट का इंटरेस्ट का पेमेंट बहुत तेजी से ऊपर जाने वाला है, जो गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज है। तो दोस्तों एक तो है कि Federal Reserve को Interest Rate को काटना पड़ेगा और अगर नहीं काटा तो अमेरिकन गवर्नमेंट का डेप्ट अनकंट्रोलेबल सिचुएशन में आ जाएगा, जहां पर ये अगले एक साल में एक ट्रिलियन डॉलर से 1.7 ट्रिलियन डॉलर तक ऊपर जा सकता है। और इसीलिए Federal Reserve के चेयरमैन कंटिन्यूअसली ये बोल रहे हैं कि पॉसिबिलिटीज है कि बचे हुए महीनों के अंदर Interest Rate कट आ सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर Interest Rate कट नहीं आएगा तो अमेरिकन गवर्नमेंट को बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है। और इसीलिए मैं आपको लगातार बोल रहा हूं कि Federal Reserve जहां पर अभी खड़ा है वहां पर वो फंस चुका है। तो अगर Interest Rate बढ़ते हैं तो भी गोल्ड के लिए पॉजिटिव है और घटते हैं तो भी गोल्ड के लिए पॉजिटिव होने वाला है। वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात जरूर बताना चाहूंगा।
दोस्तों, याद रखें, Interest Rate कट गोल्ड के लिए पॉजिटिव है, लेकिन जब एक समय के बाद बहुत ज्यादा Interest Rate कट आएंगे तो वो गोल्ड की कीमतों को नीचे भी लाएंगे। दोस्तों, मैं क्या बोल रहा हूं उसे ध्यान से सुनो। स्टार्टिंग के अंदर जो Interest Rate कट होंगे वो गोल्ड के लिए पॉजिटिव होंगे, लेकिन अगर Interest Rate बहुत तेजी से घटे तो वो गोल्ड के लिए निगेटिव भी हो सकते हैं। तो कृपया ये बात को ध्यान में रखें और बाद में ये ना पूछे कि Interest Rate कट बहुत ज्यादा होने के बावजूद भी गोल्ड क्यों गिरा, क्योंकि दोस्तों Interest Rate कट और इकोनॉमिकल कंडीशन आपको एनालाइज करनी पड़ती है और उसके ऊपर ही डिपेंड होता है कि Interest Rate कट गोल्ड के लिए पॉजिटिव है कि निगेटिव।